बिहार में भरी पिये मोदी ने हुकार अखलेश यादव का लिया नाम और फिर किये जमकर प्रहार पीए मोदी ने कहा कि इंडिया गडबंदन जादा दिन नहीं टिकेगा इंडिया गडबंदन की आँखों में मोदी खटकता है लेकिन यही मोदी लोगों के दिलों में बसता है लोगों की जुबानों पर रहता है पीएम मोदी ने विपक्ष पर बिहार में पहुच कर जमकर निशाना साधा क्या कुछ बोले अखिलेश यादव को लेकर पीएम मोदी क्या कुछ बोले इंडिया गडबंदन को लेकर पीएम मोदी चलिए हम आपको बताते हैं इस वीजियो में बिहार में पीम मोदी ने क्यों लिया खिलेश यादव का नाम पीम मोदी ने इंडिया गडबंदन को लेकर ऐसा क्या कहा जो अब आया चर्चाओं में पीम मोदी ने बिहार से इंडिया गडबंदन पर जमकर हमला बोला पीम ने कहा कि अपनी मनमानी से आपकी इच्छा से अब देश नहीं चलेगा इंडिया गडबंदन वालों की आखों में भले ही मोदी खटकता हो लेकिन देश के दिल में मोदी है पीम मोदी का ये कहना अब चर्चा का विशे बना हुआ है पता दे कि प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी लोकसवा चुनाव के लिए बिहार के पूर्वी चमपारण में प्रचार करने पहुचे जोरान पीम मोदी ने कॉंग्रेस नेता राहुल गांधी और राजुद नेता तेजस्वी यादव पर जम कर निशाना साधा इतना ही नहीं पीम मोदी ने अखिलेश यादव के वारसी वाले बयान का भी जिक्र कर दिया पीम ने कहा कि चार जून को खुद को जनता का माई बाब समझने वाले इन लोगों को जनता ऐसी करारी हार देगी कि दुनिया देखती रह जाएगी जहां पीम मोदी का साफ तोर पर ये कहना था कि इंडिया गड़बंदन वालों की आखों में मैं खटकता हूँ लेकिन लोगों के दिलों में मैं बसता हूँ और इन सब को ऐसी हार मिलेगी कि दुनिया देखती रह जाएगी ये अब चर्चा का विशह बना हुआ है ऐसी ताज़ा तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए आप देखते रहें अपना उत्तर प्रदेश